Welcome to chemistry search. आज हम डिस्कस करेंगे geometrical isomer ऑफ alkene. तो सबसे पहले हम geometrical आइसोमर्स की डेफिनेशन देख लेते हैं क्या होती है। तो यहाँ पर आपको दो स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रही हैं और जो दोनों ही स्ट्रक्चर हैं वो हैं किसकी, ब्यूट टू इन की। तो आप दोनों में फ़र्क क्या है, ठीक है। तो आप देखिए ये जो आपकी फर्स्ट स्ट्रक्चर है, ठीक है, इस फर्स्ट स्ट्रक्चर में जो आपका पहले वाला कार्बन है इस पे एक सी एच थ्री जुड़ा हुआ है और एक एच जुड़ा हुआ है डबल बॉन्डेड कार्बन पे, ठीक है। और जो दूसरी स्ट्रक्चर है उसमें भी जो आपका डबल बॉन्डेड कार्बन है फर्स्ट, उस पे सी एच थ्री और एच ग्रुप जुड़ा हुआ है। उसी तरह से जो सेकंड कार्बन है उस पे भी सी एच थ्री और एच जुड़ा हुआ है और जो दूसरी स्ट्रक्चर है उसमें भी सी एच थ्री और एच जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो दोनों की स्ट्रक्चर क्या है, बिल्कुल सेम है, लेकिन डिफरेंस क्या है। डिफरेंस ये है, आप देखिए कि यहाँ पर जो सी एच थ्री ग्रुप है, ठीक है, जो पहली स्ट्रक्चर है उसमें जो सी एच थ्री ग्रुप जुड़े हुए हैं वो दोनों डबल बॉन्ड के एक ही साइड है, ठीक है। और जो आपकी सेकंड स्ट्रक्चर है उसमें जो सी एच थ्री ग्रुप जुड़े हुए हैं वो बिल्कुल कैसे हैं, एक दूसरे के अपोजिट साइड है, ठीक है। तो ये एक क्या शो कर रहे हैं, ये दोनों हैं geometrical isomer किसके, ब्यूट टू इन के। तो ब्यूट टू इन, ठीक है। तो यहाँ से हम geometrical isomer की डेफिनेशन लेते हैं, क्या है कि ऐसे आइसोमर, ठीक है, जिनकी स्ट्रक्चर कैसी हो, बिल्कुल सेम हो, जिनका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला कैसा हो, बिल्कुल सेम हो, लेकिन वो डिफर करें। कहाँ डिफर करें, in the arrangement of atoms और group of atoms around double bond. जैसे मैंने बताया था कि जो फर्स्ट स्ट्रक्चर है उसमें सी एच थ्री दोनों डबल बॉन्ड के एक ही साइड है, ठीक है, और जो सेकंड स्ट्रक्चर है उसमें सी एच थ्री बिल्कुल अपोजिट साइड है, ठीक है। तो जो अरेंजमेंट है एटम्स का इन स्पेस वो कैसा है, डिफरेंट है। तो same structure formula but different arrangement of atoms in space, तो उन्हें क्या हम बोलेंगे, geometrical आइसोमर्स। अब जो alkene है वो geometrical isomer क्यों शो करता है, alkene शो नहीं करता क्योंकि alkene में कार्बन कार्बन के अराउंड फ्री रोटेशन पॉसिबल है, ठीक है। अब alkene क्यों शो करता है, तो यहाँ पर देखिए आप सभी को पता है कि जो alkene है, alkene में कौन सा बॉन्ड होता है, एक पाई बॉन्ड होता है, ठीक है। और ये पाई बॉन्ड कब बनता है, जब पी ऑर्बिटल्स क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ ओवरलैप करते हैं। तो ये geometrical आइसोमेरिज्म क्यों शो करता है, अब अगर मैं क्या करूँ, जो सेकंड पी ऑर्बिटल है उसको रोटेट करूँ, कितने डिग्री पे, 90 डिग्री पे, तो इनकी रोटेशन क्या हो जाएगी, सॉरी इनकी जो ओवरलैपिंग है वो क्या हो जाएगी, कैंसल हो जाएगी, क्योंकि ओवरलैपिंग के लिए ऑर्बिटल क्या होने चाहिए, एक दूसरे के बिल्कुल पैरेलल। तो अगर 90 डिग्री पे घुमा दूँगा तो इनकी ओवरलैपिंग ख़त्म हो जाएगी, ओवरलैपिंग ख़त्म हो जाएगी तो पाई बॉन्ड भी क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि कार्बन कार्बन के जो अराउंड है वो रोटेशन पॉसिबल नहीं है, इसलिए geometrical आइसोमेरिज्म पॉसिबल है। इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं आगे। ये देखिए यहाँ पर उसी तरह से ब्यूटीन की स्ट्रक्चर दे रखी है दोनों, ये फर्स्ट स्ट्रक्चर है आपकी और ये सेकंड स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब अगर फर्स्ट स्ट्रक्चर को हम सेकंड स्ट्रक्चर में कन्वर्ट कर लें, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो सेकंड कार्बन है उसको रोटेट करना पड़ेगा, ठीक है। रोटेट करना पड़ेगा तब जाके ये इसमें कन्वर्ट होगी। लेकिन अभी हमने पीछे डिस्कस करा था कि कार्बन कार्बन के अराउंड रोटेशन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर आप रोटेट करोगे सेकंड कार्बन को तो क्या होगा, पाई बॉन्ड टूट जाएगा, ठीक है। तो, तो रीज़न क्या है, geometrical आइसोमेरिज्म शो कर रहे हैं, the rotation around carbon carbon double bond is not free. अगर फ्री नहीं है तो इसका मतलब ये फर्स्ट स्ट्रक्चर और ये सेकंड स्ट्रक्चर दोनों डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं, इनको एक दूसरे में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है। Due to which the positions of atom और group of atoms attach to carbon it get fix, ठीक है। ये जो पोजीशन होती हैं क्या हो जाती हैं, फिक्स हो जाती हैं, ठीक है। हाइड्रोजन की वही पोजीशन रहेगी, सी एच थ्री की पोजीशन वही रहेगी, ये चेंज नहीं हो सकती। तो चेंज नहीं हो सकती तो इसका मतलब ये क्या शो करेंगे, geometrical isomer. तो आप दो टाइप के geometrical isomer हैं, ठीक है, एक तो सिस और दूसरा आपका ट्रांस, ठीक है। सिस आइसोमर में क्या होगा, जो सेम ग्रुप्स हैं वो डबल बॉन्ड के सेम ही साइड रहेंगे, ठीक है। The isomer in which the similar atoms और group of atom lies on same side of double bond, ठीक है। और ट्रांस में क्या होगा, जो सेम ग्रुप्स हैं वो क्या होंगे, बिल्कुल एक दूसरे के अपोजिट होंगे, ठीक है। तो and in trans form in which the similar atoms और group of atoms lies on the opposite side. तो ये जो पहला है ये आपका सिस है पहली स्ट्रक्चर, और जो दूसरी है वो कैसी है आपकी ट्रांस। अब क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं geometrical आइसोमर की, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी है आपकी मेल्टिंग पॉइंट। तो जो सिस आइसोमर है इसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है किससे, ट्रांस से, क्योंकि जो आपका ट्रांस आइसोमर है ये है सिमेट्रिकल, ठीक है। सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होने के कारण ये क्रिस्टल में क्या हो सकता है, अच्छी तरह से पैक हो सकता है, ठीक है। तो जब ये क्रिस्टल में अच्छी तरह से पैक हो सकता है तो इसको सेपरेट करना है, इसको अलग करना कैसा होगा, बहुत मुश्किल होगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे एग्जांपल दिया हुआ है आपका, ठीक है, ये है आपका वन टू डाइक्लोरो इथेन, ठीक है। इसका अगर मैं मेल्टिंग पॉइंट बताऊं, ये आपका है सिस पहले वाला, ठीक है। सिस क्यों है, क्योंकि सी एल ग्रुप दोनों एक साइड हैं, और ये दूसरा कैसा है, ट्रांस। क्यों है ट्रांस, क्योंकि जो सेम ग्रुप्स हैं सी एल सी एल बिल्कुल कैसे हैं, एक दूसरे के अपोजिट साइड है, ठीक है। तो अगर मैं सिस वाले का आपको मेल्टिंग पॉइंट बताऊं वो है वन नाइन थ्री केल्विन, और जो ट्रांस वाला है उसका है टू टू थ्री केल्विन। तो ट्रांस वाले का ज़्यादा क्यों है, क्योंकि ये क्या हो सकता है, क्रिस्टल में अच्छी तरह से पैक हो सकता है। इसके बाद आती है इनकी सॉल्युबिलिटी। अब सीधी सी बात है, जो अच्छी तरह से पैक होगा, ठीक है, उसको क्रिस्टल से अलग करना कैसा होगा, मुश्किल होगा। अगर उसको अलग करना मुश्किल होगा तो इसका मतलब उसकी सॉल्युबिलिटी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। तो जो सीस आइसोमर है वो तो अच्छी तरह से पैक नहीं हो सकता, ठीक है। तो सीस आइसोमर को क्या कर सकते हैं हम, उसके मॉलिक्यूल को आसानी से क्रिस्टल से बाहर निकाल सकते हैं, जिसके कारण उसकी सॉल्युबिलिटी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो जो solubility of cis isomer it is higher than that of trans isomer. क्यों? Because the molecule of cis isomers are less symmetrical and weakly held in the crystal lattice, ठीक है। अच्छी तरह से पैक ना होने के कारण वो वीकली हेल्ड होते हैं क्रिस्टल में, जिसके कारण कम अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ती है क्या करने के लिए, उसे क्रिस्टल में से निकालने के लिए। जैसे यहाँ पर एग्जांपल दे रखा है, ये आपका मैलिक एसिड है, यह है सिस, देखो आप सी डबल एच ग्रुप दोनों क्या है, एक साइड है, ठीक है। तो अगर मैं इसकी सॉल्युबिलिटी बताऊं सिस वाले की, वो है 79 ग्राम, ठीक है, in 100 M L of water. और यहाँ पर ये जो ट्रांस है जिसकी पैकिंग ज़्यादा क्लोज होती है क्रिस्टल में, जिसको सेपरेट करना बहुत मुश्किल है, इसकी सॉल्युबिलिटी बताऊं ये होगी आपकी केवल 0.7 ग्राम। नेक्स्ट है आपका डाइपोल मोमेंट, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये इसमें से क्वेश्चन आपका आता है। तो जो आपका सीस आइसोमर है, ठीक है, ध्यान रखना है, इसका जो डाइपोल मोमेंट होता है वो क्या होता है, हमेशा ही ज़्यादा होता है किससे, ट्रांस से। देखिए यहाँ पर एग्जांपल दिया हुआ है, ये आपका सिस ब्यूटीन है, ठीक है, ये है आपका ट्रांस ब्यूटीन, ठीक है। तो सिस ब्यूटीन में देखिए डाइपोल मोमेंट की जो डायरेक्शन है वो इस तरह से, ठीक है, ये डबल बॉन्डेड कार्बन है, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है तो इस पर चार्ज डेल्टा नेगेटिव, और जो सी एच थ्री का जो कार्बन है उस पर चार्ज है डेल्टा पॉजिटिव। ठीक है, ये डाइपोल मोमेंट, ये अलग से टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। तो जो डायरेक्शन होती है डाइपोल मोमेंट की वो होती है आपके पॉजिटिव एंड से किसकी तरफ, नेगेटिव एंड की तरफ। ठीक है, और ये वेक्टर क्वांटिटी ये क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। तो यहाँ पर देखो ये जो डाइपोल मोमेंट है ये क्या हो जाएंगे, एक दूसरे में ऐड हो जाएंगे। अगर मैं ट्रांस की बात करूँ, ठीक है, यह नेक्स्ट आपका ट्रांस है। ट्रांस में देखो जो डाइपोल मोमेंट है उनकी जो डायरेक्शन है वो बिल्कुल एक दूसरे के कैसे है, अपोजिट है, जिसके कारण क्या होगा, ये डाइपोल मोमेंट क्या कर देंगे, एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर देंगे। तो इसमें डाइपोल मोमेंट कितना आ जाएगा, ज़ीरो। ठीक है, जो नेक्स्ट एग्जांपल है बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है, वन टू डाइक्लोरो इथेन, इसका सीस और जो ट्रांस आइसोमर है किसका डाइपोल मोमेंट ज़्यादा होगा, उसी तरह से किसका ज़्यादा होगा आपका सिस का। ठीक है, क्योंकि सिस में क्या होगा, ठीक है, ये दोनों क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे दोनों डाइपोल मोमेंट। ट्रांस में उसी तरह से डायरेक्शन क्या है डाइपोल मोमेंट की, बिल्कुल एक दूसरे से अपोजिट, तो इसमें डाइपोल मोमेंट कितना आ जाएगा, जीरो। तो ट्रांस वाले का डाइपोल मोमेंट कम होगा और सिस वाले का ज़्यादा होगा। ठीक है, अब लास्ट में आता है आपका बॉइलिंग पॉइंट। तो <clears throat> जो सिस आइसोमर है उसका कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट होता है, तो इसका मतलब इसमें कौन सी प्रॉपर्टी है, डाइपोलर प्रॉपर्टी। ठीक है, डाइपोल मोमेंट है। ठीक है, डाइपोल मोमेंट है तो मॉलिक्यूल आपका पोलर है, और पोलर है तो इसमें जो इंट्रैक्शन होंगे वो कैसे होंगे, डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शन इसमें प्रेजेंट होंगे। इसका डाइपोल मोमेंट कितना है, ज़ीरो, तो इसमें डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शन नहीं होंगे। ठीक है, नहीं होंगे तो इसमें जो डिफरेंट मॉलिक्यूल हैं ट्रांस में उनके बीच में जो अट्रैक्शन है वो कम होगी, अट्रैक्शन कम होगी तो उसको बॉयल करना कैसा होगा, इजी होगा। तो जो सिस आइसोमर है उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, ज़्यादा होगा किससे, ट्रांस से, क्योंकि सिस आइसोमर क्या है, पोलर है, और इसमें कौन सी इंट्रैक्शन है, डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शन। ठीक है, पोलर का मतलब है इस पर चार्ज है, डेल्टा पॉजिटिव और डेल्टा नेगेटिव, तो ये बनता है आपका एक डाइपोल। ओके, तो ट्रांस आइसोमर में जो कि लेस पोलर है, ठीक है, उसमें वीक डाइपोल डाइपोल इंट्रैक्शन होंगे, जिसके कारण उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, कम होगा।